मौज पर पांच लाख रुपए जीतने का मौका और इंडियाज गॉट टैलेंट के सेट पर सेलिब्रिटीज से मिलने का मौका भी। हैशटैग मौज बना हिट हो जा पर वीडियोस बनाओ और हिट हो जाओ।
नमस्कार, oneindia hindi में स्वागत है। मैं हूं राम विश्वकर्मा। पश्चिम बंगाल के बीरभूम में हुई हिंसा के बाद राजनीति की आग भी भड़क गई है। राजनेता अपनी अपनी तरकश से आरोपों के एक से एक बाण छोड़ रहे हैं। प्रदेश सरकार से सवाल पूछे जा रहे हैं कि आखिर ये सब हुआ कैसे और कब इसकी जिम्मेदारी ली जाएगी। प्रदेश की कानून व्यवस्था को लेकर सवाल उठाए जाने लगे हैं। इस बीच कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और सांसद अधीर रंजन चौधरी ने राष्ट्रपति के नाम पत्र लिखा है, जिसमें प्रदेश में धारा तीन सौ पचपन लागू करने की मांग की गई है। प्रदेश में बिगड़ते हालात पर चिंता जाहिर करते हुए अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि पश्चिम बंगाल में सरकार कानून के प्रावधानों के अनुरूप चलती रहे, इसके लिए व्यवस्था को सुनिश्चित करते हुए धारा तीन सौ पचपन लागू किए जाने की जरूरत महसूस होती है। आपको बता दें कि अनुच्छेद तीन सौ पचपन के प्रावधानों में संघ के कर्तव्यों का जिक्र है। इसके तहत हर राज्य को बाहरी आक्रमण और आंतरिक अशांति से बचाने की बात कही गई है। इसके प्रावधानों के मुताबिक संघ को यह भी सुनिश्चित करना होगा कि हर राज्य की सरकार संविधान के प्रावधानों के अनुरूप चलती रहे। संक्षेप में कहा जाए तो अनुच्छेद तीन सौ पचपन के जरिए केंद्र का ये कर्तव्य सुनिश्चित किया गया है कि प्रदेश में संविधान के हिसाब से शासन चलता रहे। संविधान के मुताबिक पुलिस और लोक व्यवस्था राज्य के विषय हैं, जबकि अनुच्छेद तीन सौ पचपन प्रदेश के कानून व्यवस्था को संभालने के लिए केंद्र को दखल देने का अधिकार देता है। किसी प्रदेश के अंदर अनुच्छेद तीन सौ पचपन ही राष्ट्रपति शासन का आधार होता है। अगर किसी परिस्थिति में अनुच्छेद तीन सौ पचपन या अनुच्छेद तीन सौ पैंसठ की भी अनुपालना ठीक से नहीं हो पाती तो ऐसे में राष्ट्रपति अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रयोग करते हुए प्रदेश में राष्ट्रपति शासन भी लागू कर सकता है। राष्ट्रपति शासन लागू करने की स्थिति में इसकी जानकारी प्रदेश के राज्यपाल की ओर से दी जाती है। गौरतलब है कि पिछले दिनों पश्चिम बंगाल के बोगटुई गांव में कथित रूप से असामाजिक तत्वों ने कुछ घरों को घेरकर आग के हवाले कर दिया था, जिसमें आठ लोगों की जिंदा जलकर मौत हो गई थी। मरने वालों में कुछ बच्चे भी शामिल थे। इस घटना के बाद हालात बेहद तनावपूर्ण हो गए थे, जिसके बाद कई इलाकों में आपसी झड़प और हिंसा की खबरें आईं। जानकारी के मुताबिक इनमें कुछ लोगों के जख्मी होने की भी खबरें हैं।
इस हिंसा पर संज्ञान लेते हुए खुद प्रधानमंत्री मोदी ने पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से मामले को गंभीरता से लेने को कहा है। साथ ही उन्होंने दोषियों के खिलाफ जल्द से जल्द कड़ी कार्रवाई करने की भी बात कही है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रहिए oneindia hindi के साथ।